यहाँ पर ट्रिपल इंटीग्रल ज़ीरो से वन, ज़ीरो से वन और ज़ीरो से वन दे रखा है। इंटीग्रेंड फंक्शन है x square plus y square plus z square और इसको इंटीग्रेट करना है with respect to z, y and x के। तो आप सबसे पहले अगर z के रेस्पेक्ट में अगर इसको इंटीग्रेट करते हैं तो ये आएगा हमारे पास x square z plus y square z plus z cube upon three. आप यहाँ पर x और y को कांस्टेंट ट्रीट करेंगे जब z के रेस्पेक्ट में इंटीग्रेट कर रहे हैं, फिर ये डबल इंटीग्रल में रिड्यूस हो जाएगा जीरो टू वन और जीरो टू वन, ये हमारा z के रेस्पेक्ट में हो गया जीरो से one d y d x. Upper limit अगर हम यूज करते हैं तो हमें क्या मिलेगा, हमें मिलेगा zero to one, zero to one x square plus y square plus one upon three, ये हमें मिल जाता है। अब हमें इसको करना होगा y के और बाद में फिर करेंगे x के रेस्पेक्ट में। तो सबसे पहले अब y के रेस्पेक्ट में जीरो टू वन, ये फिर से मिलेगा हमें x square y plus y cube plus one upon three y और इसकी जो लिमिट होगी वो जीरो से वन डी एक्स ये मिल जाती है। अब हम अपर और लोअर लिमिट रखेंगे। अपर लिमिट रखने से हमें मिलेगा x square plus x square plus sorry y cube upon three, यहाँ पर थ्री भी रहेगा, one upon three plus one upon three और इसको हमें इंटीग्रेट करना होगा x के रेस्पेक्ट में। अब हमें जब x के रेस्पेक्ट में इंटीग्रेट करते हैं तो x cube upon three plus one upon three plus one upon three और लोअर और अपर लिमिट थी जीरो से वन। आप लिमिट रख दीजिए one upon three plus one upon three plus one upon three and this one is equal to one. Option D यहाँ पर करेक्ट होगा।